सोनम एक मेले में अपने माता पिता से बिछड़ गई थी ममता नाम की एक चालाक औरत की नज़र रोती हुई सोनम पर पढ़ गई और वो सोनम को अपने घर अपने गाउं ले आई सोनम अब 8 साल की हो चुकी है उसे अपने माता-पिता से बिछड़े दो साल हो चुके है सोनम, ओ सोनम, इधरा जरा मौसी आपने बुलाया हाँ ये देख, तु मेरी सारी धूप में फैला कर आई थी न फिर भी हल्दी के दाग वैसे के वैसे ही लगे है तुझे कितनी बार कहा है ठीक से काम क्या कर लगता है बहुत दिनों से तुझे डंडे की खुराक नहीं मिली इसलिए ही ऐसी गलतियां कर रही है मौसी, मौसी मत मारो, मैं फिर से दो दूँगी बहुत दर दोता है मौसी, मौसी, आओ, आओ अरे ममता, ऐसे किसी अनाथ पच्ची को इतना मत मारो पीटो पहले ही तुम इसे इसके गाउं से यहां ले आई हो राम जाने इसके माता पिता इसको ढूंड रहे होंगे उन्हें कहीं पता चल गया तो लेने के देने ना पड़ जाए तुम चुप रहो, अपना काम करो जाओ तुमारी चाय बना कर रखियो, यह ले लो और तू चल, जाओ आप घर के बाकी के काम कर तभी खाने को कुछ दूंगी, वरना भूखे रहना पड़ेगा ममता इसी तरह सोनम पर अत्याचार करती थी सोनम अपने माता पिता को याद करके बहुत रोती मासी बुझे बहुत मारती है, मेर से सारे घर के काम करवाती है बापु आप कहाँ हो, कहाँ हो आप ओ मारानी, बहुत हो गया रोना धोना चल खड़ियो, जा जाकर बाजार से गे हुआ पिस्वा कर ला वो रखी है बोरी, जा ले जा मौसी, ये बोरी तो मेर से उठाई नहीं जाएगी ये बहुत बारी है मौसी ज्यादा नाटक मत कर उठाई से और लेकर जा नहीं तो दूंट अंडे की खुरा नहीं नहीं मौसी, मारना मत, मैं जा रही हूँ सोनम बड़ी मुश्किल से गेहूं की बोरी को अपने सिर पर रख कर बाजार जाने लगती है पर एक दिन किनारे से गुजरते हुए उसके गेहूं की बोरी गिर जाती है जिसमें से सारा गेहूं गिर कर नदी में बह जाता है सोनम रोने लगती है, काफी देर तक वो नदी किनारे एक पथर पर बैठी रहती है तब ही उसे एक आवाज आती है सोनम देखती है एक जाल में बहुत सुन्दर सुनैरी मचली फसी हुई है जो मनुश्यों की भाशा बोल रही है बेटी, बेटी मुझे बचा लो, नहीं तो मचवारा मुझे बाजार में बेचतेगा मुझे बचा लो, मचवारा आजाएगा, मुझे जल्दी से जाल से निकाल दो अरे, तुम तो हमारी तरह बोल सकती हो हाँ, मैं एक जादू ही मचली हूँ मैं तुम्हारी भाषा बोल सुन सकती हूँ पर पानी से बाहर आने के बाद मेरा जादू खत्म हो जाता है मैं अपना जादू सिर्फ पानी में रहकर ही इस्तेमाल कर सकती हूँ इस समय में बहुत दुविधा में हूँ मैं अपनी कोई मदद नहीं कर सकती तुम मुझे इस जाल से निकाल दो, मैं पानी में चली जाओंगी मेरे बच्चे मेरी राह देख रहे होंगे मेरी मदद करो इससे पहले की मच्छवारा वापस लोटा है, मुझे यहां से निकाल दो हाँ हाँ, तुम चिंता मत करो मच्छी रानी में तुम्हें अभी इस जाल से निकाल देती हूँ सोनम मच्छी को जाल से बाहर निकाल देती है और मच्छी छलांग मार कर पानी में कूच जाती है तभी वो मच्छवारा आ जाता है और सोनम पर गुसा करने लगता है मचली पानी में जा चुकी थी, अब वो अपने जादू का उप्योग कर सकती थी मचली ने अपने जादू से मच्छवारे को उसी जाल में बान दिया मच्छवारा छट पटाने लगा अगर तुम इस लड़की को कुछ नहीं कहोगे तो मैं तुमें छोड़ दूगी वैसे भी अब मैं पानी के अंदर हूँ मैं अपने जादू से तुमें अच्छा सबक सिखा सकती हूँ नहीं, मैं इसे कुछ नहीं कहूँगा मैं यहां से चला जाऊँगा फिर कभी इस नदी किनारे नहीं आऊँगा ठीक है, मैं तुम्हें अब इस जाल से मुक्त कर रही हूँ अब भागचाओ यहां से मच्वारा जैसे ही जाल से मुक्त होता है वो तुरंत ही वहां से डर कर भाग जाता है बेटी, तुम बहुत अच्छी हो तुमने आज मेरी जान बचाई है तुम्हारा नाम क्या है और तुम यहां नदी किनारे उदास कैसे बैठी हुई थी मच्छी रानी मैं मेले में अपने माता पिता से बिछड गई थी उसके बाद से मैं ममता मौसी के साथ रहने लगी मौसी मुझे बहुत तंक करती है उन्होंने मुझे आज बहुत भारी के हुँ की बोरी पिस्वाने के लिए बाजार भेजा था पर सारा गी हुँ पानी में गिर गया अगर अब मैं बिना आटा लिये घर गई तो मौसी मुझे बहुत मारेंगी अब तुम्हारी मौसी तुम्हे कुछ नहीं कहेंगी मेरी बात ध्यान से सुनो तुम्हे किसी भी तरह अपने गाउं में जाना है जहां मेले में तुम खोई थी तुम्हारे माता पिता तुम्हारा वही मेले में इंतजार कर रहे है क्योंकि उस गाउं में मेला फिर से लगा है और तुम्हारे माता पिता को उमीद है कि तुम उन्हें उस मेले में मिल जाओगी जहां से तुम बिच्छी थी अब अपनी आखें बंद करो मैं तुम्हें आटे की बोरी दे रही हूँ अब जादू से मैं तुम्हें तुम्हारी मौसी के घर पहुचा दूँगी पर मचली रानी मुझे मौसी मेले में नहीं ले जाएंगी मैं उन्हें कैसे मनाओं की वो मुझे मेले में ले जाएं तुम उन्हें वही बताना जैसा मैं तुम्हें समझा रही हूँ सोना मचली के कही अनुसार घर जाती है और वही बात मम्ता से कहती है जैसा जादूी मचली ने कहने को कहा था क्या? तू सच कह रही है? उस गाउं में जहा तेरा घर है उसके आंगन में सोने की सिक्कों का घड़ा दबा हुआ है? हूँ ये बात तुने मुझे पहले क्यों नहीं बताई मौसी वो कल रात मैंने एक सपना देखा था उस सपने से ही मुझे पता चला तो मैंने आपको बताया अब हमें जल्दी मेरे गाउं चलना चाहिए मौसी कहीं ऐसा ना हो कि वो ख़जाना कोई और निकाल ले जाए हाँ हाँ सोनम तु चिंता मत कर आज ही तेरे गाउं चलते हैं सुनो जी चल्दी से सामान बांद लो हमें सोनम के गाउं जाना है मम्ता तुम भी क्या बच्ची की बातों में आ रही हो ऐसे किसी बच्चे की बात पर विश्वास करना ठीक है क्या मम्ता और उसका पती सोनम के साथ उसके गाउं पहुंचते हैं रास्ते में वही मेला लगा हुआ था जहां से सोनम अपने माता पिता से बिछ्डी थी मौसी अब हम गाउं आही गए हैं तो मेरे घर जाने से पहले एक बार बस हम मेले में घूम ले मुझे अपने माबापू की याद आ गई मुझे पता है मैं यही से अपने माबापू से दूर हुई थी हाँ हाँ क्यों नहीं आराम से पहले मेला घूम ले घर कौन सा दूर होगा वैसे तेरा घर कितनी दूर है मौसी बस थोड़ी दूर पर ही है सोनम तो इसी फिराक में थी वो जल्दी जल्दी मेले के पास पहुँचती है तब ही उसकी नजर मेले में खिलोने बेचते अपने माता-पिता पर पढ़ जाती है जादूई मचली ने पहले ही सोनम को बता दिया था कि मेले में किस जगा उसके माता-पिता उसे मिलेंगे सोनम अपने माता-पिता को आवाज लगाती है अपनी बेटी को देख कर उसके माता-पिता की खुशी का ठिकाना नहीं था वहीं ममता के पैरों तले जमीन किसक जाती है माँ बापू आपको पता है मैं आपके मिना कितना रोई हो यह मुझे अपने घर ले गई और इनों ने मुझे बहुत तंग किया मुझे बहुत मारा, मुझे से बहुत काम करवाया हम भी तुझे ढूरने के लिए दर उदर गूमते थे सबसे तेरे बारे में पूछते थे फिर जब यह मेला लगा तो हमें लगा कि तु कहीं हमें इसी मेले में मिल जाए मेरी बच्ची, मेरी बच्ची चुपो जा, चुपो जा मेरी बच्ची हमारी सोनम हमें मिल गई भगवान आपका लाक लाक सुक्र है मा वो जादूई मचली वो बहुत अच्छी है उन्होंने ही मुझे आपके बारे में बताया था इसका मतलब ये तुम्हारी चाल थी कि तुम अपने माता-पिता से मिल सको हैं? हां मौसी मुझे जादूई मचली ने पहले ही सब कुछ समझा दिया था आप तो सोने के सिकों के लालच में मेरे साथ आई हो नहीं तो आप मुझे यहां कभी भी नहीं लाती सोनम अपने माता-पिता को सारी कहानी बताती है आपने मेरी बेटी के साथ कितना बुरा व्यभार किया पर फिर भी मैं आपको माफ कर रही हूँ क्योंकि आपने मेरी बेटी को अपने पास रखा पर कभी भी किसी के भी गरीब अनाद बच्चों के साथ ऐसा व्यभार मत करना नहीं तो भगवान कभी शमा नहीं करेंगे आप ठीक कह रही हो बहन जी शायद इसलिए आज शादी के नौ साल बाद भी हमारी खुद की कोई संतान नहीं है ममता मैंने तुम्हें कहा था किसी गरीब अनाध बच्ची को मत परेसान करो ममता अपने पती के साथ वापस अपने गाउन लौट जाती है जादुई मचली के कारण सोनम को उसके माता-पिता मिल गए और सोनम की जिंदगी में फिर से खुशियां आ गई दिल्ली शहर में रमेश और टीना दोनों भाई बहन थे और उनके माता-पिता एक बाड़ के केहर का शिकार हो गए थे उनके पास ऐसा कोई नहीं था जो उनका खयाल रख सके एक दिन वो दोनों खाने की तलाश में एक गली से दूसरी गली भटकते रहते थे रमेश अपनी बहन टीना से बोलता है दीदी मुझे बहुत भूग लगी है आज सुभा से कुछ खाने को नहीं मिला है मुझसे और भूग बरदाश नहीं हो रही रमेश बस थोड़ा और इंतजार कर हमें कुछ खाने को मिली जाएगा तो चिंता मत कर चल हम दूसरी गली में चल कर देखते हैं दूसरी गली के बाहर एक गेट लगा हुआ था उसके पास ही एक चौकिदार बैठा हुआ था रमेश और टीना गली के अंदर जाही रहे थे तब ही उन दोनों को वहां बैठा चौकिदार रोगता है अरे अरे कहां जा रहे हो है चलो निकलो यहां से चलो अंकर हमने सुबह से कुछ नहीं खाया है हमें अंदर जाने तो क्या पता कोई हमें खाना दे दे अरे यहां भीक मागना मना है चलो चलो जाओ यहां से दोनों बच्चे उदास होकर वहां से चले जाते हैं तभी वो दोनों बच्चे चलते चलते एक घर के बाहर पहुँचते हैं वहाँ एक महला थी माता जी कुछ खाने के लिए दे दो ना बहुत भूख लगी है मेरे भाई ने कल से कुछ नहीं खाया है चलो चलो भागो यहां से पता नहीं कहां कहां से आ जाते हैं तभी उनकी आवाद सुनकर एक लड़की घर से बाहर आती है अरे कौन हो तुम और ऐसे भी क्यों मांग रहे हो तुम्हारे माता पिता कहां है उस लड़की की बात सुनकर दोनों बच्चे उदास हो जाते हैं हमारे माता पिता नहीं रहे हम दोनों अकेले हैं इसलिए हम भी इक मांग रहे हैं क्या हुआ आपकी माता पिता को हमारे गाउं में दो दिनों से बहुत तेज बारिश हो रही थी और पासी बने बान में पानी का अस्तर भी बहुत बढ़ गया था इसी कारण मेरे पिता ने मेरी माता से कहा था सरला हमें जल्दी ही इस गाउं से निकलना होगा पानी का अस्तर बहुत तेजी से बढ़ रहा है मैंने सारा सामान बांग लिया है हमें अब यहां से निकलना चाहिए दीना बेटा तुम अपने पिता जी के पास जाओ रमेश को मैं उठा लूगी सभी गाउंवाले अपने अपने घर छोड़ कर जाने लगे थे पानी का अस्तर बहुत तेजी से बढ़ रहा था मोहन और सरला अपने बच्चों को लिये आगे बढ़ रहे थे तभी उनके पास एक बोट आती है देखिए अभी बोट में बैठने के लिए कोई जगा नहीं है आप दूसरी बोट का इंतजार करिए ठीक है पानी कर्शतर बहुत बढ़ गया है साब आप हमारे बच्चों को ही बस बैठा लीजिए वो सिर्फ हम दोनों को ही बोट में बिठा लेते हैं हमारे माता पिता वही रह जाते हैं और हमारी बोट जैसे ही आगे बढ़ती है दूसरी और गाउ में बने होगा बान तूच जाता है और पानी का सैला आप सब को अपने साथ बहा कर ले जाता है उसी बार में हमारे माता पिता भी बैग गय थे अभी हमारे पास ना तो घर है और ना ही खाने के लिए खाना अच्छा तुम दोनों यहीं रुको मैं तुम्हारे लिए कुछ खाने के लिए लाती हूँ यह कहकर वो लड़की घर की और खाना लेने चली जाती है रमेश और टीना वहीं घर के बाहर बैट कर उस लड़की के आने का इंतिजार करते हैं और तभी उस घर में एक गाड़ी आती है और उस गाड़ी में से एक महला बाहर निकलती है और जैसे ही वो रमेश और टीना को देखती है वो गुस्से में तुरंत ही चिलाते हुए बोलती है कौन हो तुम और यहां मेरे घर के आगी क्यों बैठे हो निकलो यहां से पता नहीं कहां कहां से आ जाते हैं वो महला बहुत ही अमीर और घमंडी थी जी हमें भूक लगी है वो दीदी हमारे लिए खाना लेने के लिए अंदर गई है यह कावया भी पता नहीं किस-किस को बिठा लेती है तुम दोनों उठो और भागो यहां से जादी से वो औरत रमेश और टीना की कोई बात नहीं सुनती और उन्हें वहां से भगा देती है तब ही वो लड़की कावया खाना लेकर घर से बाहर आती है और वो देखती है कि वो दोनों बच्चे तो वहां है ही नहीं अरे वो दोनों बच्चे कहां चले गए तो फिर वो अपनी मा को देखती है कावया अपनी मा से पुछती है मा भी इधर दो बच्चे थे वो दोनों कहा गए कि आपने उनको देखा है बेचारी दो दिन से भूखे थे, उनको बहुत भूख लगी थी, मैंने तो उन्हें यहीं बैटने को कहा था, पता नहीं कहा चले गए मैंने उन दोनों को यहां से भगा दिया, तो ऐसे किसी की भी बातों में मत आयकर तुम्हें यह कितनी बार समझाएं, यह सिर्फ गरीब दिखते हैं, लेकिन यह बहुत चालाक होते हैं, मौका मिलते ही चोरी करके रफुचकर हो जाते हैं मा वो दोनों बहुत अच्छे थे, उन बच्चों के माता-पिता बार में बैगे थे, अब उनका कोई नहीं है, इसलिए वो भीक मांग कर अपना गुजारा कर रहे हैं कावया की मा उसकी बात नहीं सुनती और वो दोनों घर के अंदर चले जाते हैं, कावया भी अपने कमरे में चली जाती है, लेकिन अभी भी कावया उन बच्चों के बारे में सोचती रहती है पता नहीं उन बच्चों को कहीं खाना मिला होगा भी या नहीं और काव्य भगवान गणेशी से प्राथना करती है ये गणेशी जैसे आप मेरा साब देते हो वैसे ही उन बच्चों पर भी अपनी कृपा करना और दूसरी तरफ रमेश और टीना खाने के लिए दर-दर भटक रहे थे दीदी मैं बहुत थक गया हूँ चलो ना कहीं हम बैठ जाते हैं ठीक है रमेश अगर कोई पेड दिखेगा तो हम इस पेड के नीचे बैठ कर थोड़ी दिर आराम कर लेंगे ये कहकर वो थोड़ी दूर आगे बढ़ते हैं तभी उन्हें एक पेड दिख जाता है और वो दोनों उस पेड के नीचे बैठ जाते हैं दीदी हमें कोई भी खाना नहीं देगा तो हम ऐसी भूके मर जाएंगे रमेश, तू यहीं आराम कर, मैं उस मंदिर के पास जाकर देखती हूं ये कहकर टीना मंदिर की तरब जाती है तभी उसे रास्ते में एक औरत मिलती है वो एक फूल वाली थी, उसके ठेले का पईया एक गड़े में फ़स गया था धन्यवाद बेटा, क्या नाम है तुम्हारा? मेरा नाम टीना है अंटी, क्या आपके पास कुछ खाने के लिए है? मेरा भाई बहुत भूखा है बेटा, अभी तो मेरे पास कुछ नहीं है, क्या तुम यहां अकेले हो? हाँ, हम दोनों भाई बेन ही एक दूसरे का सहरा है ये बात सुनकर उसको उन पर दया आ जाती है मेरा नाम सुधा है, तुम मेरे साथ मेरे घर चलो, मैं तुम्हे वहां कुछ खाने को दे दूगी मेरा घर यहीं पास में है तीनों और रमेश सुधा के साथ चल देते हैं, वहां पहुचकर सुधा उन दोनों को खाना देती है दोनों बच्चे खाना खाने लगते हैं, उनको खाना खाते देख कर लग रहा था कि वो दोनों कई दिनों से भूखे हैं और उन्होंने कुछ नहीं खाया दोनुकी हालत देखकर सुधा की आँखों में आसु आ जाते हैं धन्यवाद आंटी जी धन्यवाद बेटा मेरा नहीं गणेश जी का करो क्योंकि उनकी ही क्रिपा से हम मिल पाए हैं मैं भी अकेली हूँ इस दुनिया में पर अब हम सब मिलकर एक साथ रहेंगे तीनो और रमेश ये सुनकर बहुत खुश हो जाते हैं उसी दिन से वो तीनो साथ में रहते हैं और तीनो ही फूल बेशने भी जाय करते थे और वो एक परिवार के रूप में फ्रेम से रहने लगे हलो दोस्तों कैसे है आप सब हमारी कहानिया देखने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजे और हां बेल आइकोन पर क्लिक करना मत भूलेगा